तो कैसे हो सीविल इंजिनेर्स, I hope सब खुश होंगे, बढ़िया होंगे, स्वस्त होंगे, स्ट्रेस री लाइफ चल रही होगी तो एक फोकस रखना अपना जॉब पे स्ट्रेस लेने की जुरूद नहीं है, जॉब नहीं है, कुछ नहीं है, बस प्रपेर करो, आगे की जुरूर बढ़ोगे और दूसरा जो हमारा जॉब लिंग था, वो भी आपने, अच्छा उसमें भी रिस्पॉन्स भी है, क्योंकि जो सीनियर विली इंजिनिर की जॉब निकली थी प्यास पी में, पांच साल के एक्स्वीरिस मागए था, तो काफी लोग जो हैं, इस चैनल से जुड़े हैं, वो 30 मिनट से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है, एक चीज, दूसरा उसका जो फाइनल सेटिंग टाइम है, वो 10 और से जाधा नहीं होना चाहिए, ये भी है, आगे बढ़ते हैं, जब भी कॉंक्री टेस्ट होता है, क्यूब टेस्ट हो गया, यहां कॉंप्रेसिव स्टेंग टेस् सिक्स क्यूब में 1500 mm का जो हमारा क्यूब रहता है, जहां सिलिंडरिकल शेप का भी आता है, तो तीन क्यूब जो हमें टेस्ट करने होते हैं, वो साथ दिन पर करने होते हैं, और बाकी तीन करने होते हैं हमें 28 दिन पर, ठीक है, क्लियर, और उसका जो भी रिजल्ट आता है, उसी पे हमारा base होता है कि जो आपने concrete use किया वो अच्छी quality का है कि नहीं आगे बढ़ते हैं basic question है आज में जैसे आपको बताए था अगले question की बात करते हैं जो अगला question है हमारा वो है water cement ratio for different grade of concrete shall not exceed 0.45 for M20 and above मतलब जो भी concrete होगा M20 जहां उससे उपर उसमें water ratio आपको 0.50 से ज़ादा नहीं करनी है एक शरत होगी ज़ादा किया तो क्या होगा workability तो अच्छी हो जाएगी लेकिन उसमें cracks का डर हो जाता है उसकी strength पर effect पढ़ता है ज़ादा पानी से bleeding हो सकती है जहां कोई easy material नहीं रहता है ठीक हा आगे बढ़ते हैं 0.50 for M10 and M15 मतलब आपको जो भी M20 concrete होगा या उससे उपर होगा उसको आपको कितनी ratio रखनी है 0.45 और जो M10 और पंदर है उसमें 0.50 और इसमें जो भी test होते हैं वो पहले कर लेने हैं फिर उसके बाद ही आपको अप्रूब करना है यह एक मतलब हो गया supervision का next है जो pouring of concrete no concreting operation shall be carried out during inclement weather condition जब भी ज़्यादा बारिश पड़ रही हो हवा चल रही हो या हाई window या ज़्यादा दूपो 40 से उपर temperature हो कभी भी तब concrete नहीं करना है क्योंकि काफी effect पड़ता है concrete पर एक तो उसकी strength पर भी effect पड़ेगा durability पर एफेक्ट पड़ेगा तो आपको हमेशा यह चीज दियान रखना है रखना है जो भी reinforcement जो भी सरीय आप यूस करोगे side पर slab में column में बीम में वो देखो free from mill scales loose rust code of paint oil मतलब कुछ भी उस पर लगानी होना चाहिए ज़ादा क्या होता है जब भी मैं आपको example बताऊ एक जब भी slab होती है तो उसमें shuttering होने के बाद oil लगता है shuttering oil लगाया जाता है कि अच्छे से concrete plate को चिपके नहीं अलग रहे प्लेट अच्छे से में तो यो ribs होती है वो एक मतलब बॉइड करके रखती है और वो खराब होती है उससे क्या होता है क्रियक जो micro cracks होते है वो होने के chances रहते हैं तो हमेश्या दियान देने हैं आपको जब भी आप side पे काम करवाओ आगे बढ़ते हैं by providing proper cover blocks spacer, cs, extra, r reinforcement shall be placed and maintained in position as shown in structure drawing मतलब जवब भी structure drawing में दिखाया रहता है जैसे कि आपका ये सरी है यहाँ और इतने का cover आपको provide करना है ये सब चीज़ें आपको as a civil engineer देखनी है जब भी आप काम करो आगे बढ़ते हैं cement shell be 43 grade OPC confirming to IS 812 or 53 grade ordinary cement confirming to IS 12269 slash 197 जो भी आप 43 grade cement use करोगे देखो grade कितनी होते हैं cement के 3 grade basically देखे जाते हैं एक हो गया 33, 43, 53 33 grade अभी आ रहा नहीं है उसकी जगा PPC ने ले ली है Portland, Pozlana cement ने ले ली है लेकिन अभी 43 और 53 grade use किया जा रहा है यह कहते हैं कि जो भी आप 43 grade use करोगे तो वो किसके according होना चाहिए IS-8212 और जो हम OPC 53 करेंगे वो किसके होना चाहिए IS-12269 के और जो हमारा PPC cement है अगर plaster की बात करने है सबसे अच्छा cement है अगर हम plaster में PPC cement use करते हैं तो आपको दिवारें पर जो cracks होते हैं वो देखने को कम मिलेंगे और वैसे के बात करें अगर हम 43 और 53 कहां करना चाहिए ब्रिक वर्क हो गया वहां आप 43 यूज़ कर सकते हो 53 आपको वहां चूज़ करना है जहां हमारी slabs हो गई बीम हो गई जहां हैवी लोड आने वाला हो वहां पर करना होता है 43, 33, 53 यह क्या है यह उसकी compressive strength है सीमेंट की जो टेस्ट के दोरान की जाती है जैसे हमाने उपर आपको क्यूब की बात की इसी में भी ऐसे ही किया जाता है क्या किया जाता है सैंड, सीमेंट और वाटर के क्यूब्स बनाए जाते है 100 क्यूब्स बनाए जाते है जिनका टेस्ट किया जाता है तो उनकी जो स्ट्रेंथ आती है उसी बेसिस पे जो हमारी सीमेंट की स्ट्रेंथ रहती है 33, 43 और 53 ग्रेट का सीमेंट बेसिकली आता है आगे बढ़ते हैं अलेक्टिकल केंड्यूट्स शल नाट रन इन कॉलम कोई भी कॉलम है उसमें कभी भी जो बिजली की तारे काफी साइट्स पे देखा जाता है कि यह गलती की जाती है कि क्या किया जाता है कॉलम जो होता है यह शेर बॉल जो होती है उसमें क्या होता है एलेक्टिकल कंड्यूट्स डाल देते हैं वो खराब प्रेक्टिस है वो कभी भी नहीं करने चाहिए Earthwork excavation for basement above 3 meter should be stepped form अगर 3 meter से जादा footing की excavation हुई जहाँ टैंक हुआ जहाँ जो भी excavation कर रहे हो आप किसी चीज की 3 meter से जादा हुई तो उसके बाद आपको उसमें step रखने पड़ते हैं एक दम से वर्टिकल चीज रहेगी अगर वर्टिकल मिटी रहेगी उसके 3 meter के बाद गिरने के chances काफी जादा हो जाते हैं तो हमेशा आपको ध्यान देना है कि वह step हो आगे बढ़ते हैं Any back filling shall be compacting 99% up dry density optimum moisture content जो हम test करते हैं sand replacement test हो गया तो उसमें हम check करते हैं कि उसकी जो soil आपने filling की है जो soil वहाँ available है जहां आप construction करने वाले हो उसकी compaction proper way से है की नहीं है तो वो कैसे check की जाती है sand replacement test से तो वो कितनी होनी चाहिए 95% of dry density ठीक है यह चीज दियान रखने हैं और जब भी देखो कोई भी footing खोदी उसके बाद उसकी footing होगे कॉलम होगे तो उसको filling किया जाता है मतलब उसमें मिट्टी डाली जाती है तो उस दोरान आपको जो layer डाली है 200 mm की layer डालके उसको अच्छे से compact कर लेना है flooding कर लेना है फिर दोसों की layer 200-200 की layer आपको डालके उसको अच्छे से proper करना होता है यह चीज आपको द्यान देना है और अगर बड़ा एरिया है 12-13-14 मिटर एरिया है तो उसमें 300 mm की layer आप डाल सकते हो यह चीज भी द्यान देना है आगे बढ़ते हैं सोलिंग क्या हो गया मतलों आपने शुनाए होगा रबबल्सर लेइं, क्या बिले और चीज ऑट समय है, क्योंकि यूच्छ है औहां कुछ थुद्धा एमधिल थे 45 to 60 degree पे एंगल पे वो पत्थर होना चाहिए उसके बाद उस पे मोरम या सेंड की फिलिंग आपको करनी है देखो यहां क्या होता है यह देखो वाई रिप्रेसंट टॉर्स्टी ठीक है ग्रेड एफ़ी 450 आफ S1786 विद क्रेक्टिक स्टेंथ आफ 15 newton पर mm minimum ठीक है तो क्या है जो भी जैसे ग्रेड एफ़ी 450 है यह उसकी आगे yield strength 450 क्या हो गए yield strength और इसकी जो tensile strength रहती है वो होती है 450 तो मतलब यही कहते हैं कि ISK1786 के according इसकी जो minimum yield strength कितनी होनी चाहिए 450 होनी होनी चाहिए आगे बढ़ते हैं 5% mild steel grade 1 of part 1 यह हो गया आगे बढ़ते हैं यो binding wire आपको use करनी है जो भी मतलब जब steel को bind किया जाते है slab हो गई, column हो गई उसमें binding wire हम use करने हैं तो अच्छी binding wire 16 gauge की soft and yield steel wire free from rust and other containment क्या होता है कई company क्या करती है उसमें impurities के कानन के होता है एक gauge motor हो जाता है ऐसी भी motor बनाए जाता है तो उससे जो बांधने में worker को तकलीब भी होती है तो हमेशा आपको 16-18 gauge की binding wire ही अपनी side पे use करनी है यह होगे तो यह basic question थे यह हर civil engineer को पता होना चाहिए execution skills थी practical चीज़ें थी जो मैंने आज आपको बताई इसके related कोई भी question रहते है क्योंड ही रहती है comment करना मैं उसका reply जरूर करूँगा thank you guys और please channel को subscribe करो इस channel को भी grow करने में help करो thank you guys क्यूंकि आपको इसमें से काफी चीज़ें सीखने को मिलेंगी और jobs के link तो आपको आने ही आने है thank you guys